इन मैल्चुर इंजिनियरिंग यूटुब चैनल आज के इस वीडियो में हम देखेंगे जो भी 2019 और 2024 का पैटर्न है फॉर दाट एंट सेम एग्जामिनेशन और ओरल काज जो भी टेंटिटिव देट से उसके बारे में आज के इस वीडियो में हम देखेंगे इस वीडियो में हम देखेंगे उसके बाद सबसे वहले हम देखेंगे जो भी इस वीडियो का एग्जामिनेशन शडूल है 22 फॉर दो इन सेमिस्टर एग्जाम इस ए और इफी के लिए मतलब जो भी थर्ड यर के स्टुड़न्ट है जिनका बैकलॉग या फिर ओव आईडी है जो भी इन सेम या फिर एन सेम का मार्स कम होने के बज़े से तो उसके बारे में हम देखेंगे सबसे पहले उनका जो भी इन सेमिस्टर का शडूल है वो आपना जो भी आपका आपका इंस्टिटूट होगा वो डिसाइड करेगा सबसे पहले यफी और यसी का जो भी इन सेमिस्टर एक्जाम है और अफ्टर तिवाली होने वाला है और उसका जो भी मतलब टाइम टेब होल होगा इस पिरेड में आपका इंस्टिटूट आपको बेज देगा जो भी इंस्टिटूट डिसाइड करेगा देट्स उससी देट्स को यफी और यसी 2019 पैटन का इन सेमिस्टर एक्जाम होने वाला है ओके अफ्टर देट दो प्रैक्टिकल एंड ओरल तो प्रैक्टिकल एंड ओरल उसका जो भी 22 देट्स है फर 2024 यसी पैटन यसी T.E.B. 2019 पैटन के लिए वो है 5th of November सु 16th of November मतलब इस 10-12 दिन के जो भी पीरिड में जो भी आपका इंस्टिटूट आपका प्रैक्टिकल या फिर ओरल का एक्जामिनेशन का शडूल बताएगा उसके अप्वर्डिंग ही आपका ओरल और प्रैक्टिकल होने वाले है अफ्टर दाट दो एंड सेमिस्टर एक्जामिनेशन फर बोथ पैटन दाट इस 2019 और 2024 पैटन के लिए 22 देट से 17th of November से मतलब सपोज किसी का बैकलोग है तो बैकलोग का जो भी एक्जाम हो 17 या फिर 24th of November से स्टार्ट हो जाएगा अफ्टर दाट जो भी आपका रेगुलर का एक्जाम है वो स्टार्ट हो जाएगा और यफी 2024 का पैटन है एंड सेमिस्टर के लिए उसका है 12th of January 2026 को यफी क्योंकि उनका academic year मतलब देर से चालू हो है उसकी बज़ए से उनका एंड सेमिस्टर एक्जाम भी January में होने वाला है अफ्टर देट दे वेकेशन स्लोट मतलब अफ्टर दे यवर प्रैक्टिकल ओरल एंड सेमिस्टर एक्जाम आपको कोई सा मतलब वेकेशन स्लोट मतलब आपको अगर इंटर्शिप करना होगा या फिर आप कोई जो स्टुडेंट्स होते हैं वो बहुत दूर से आते हैं वो उनको मतलब चुटी कितने दिन मिलती है कब मिलने वाला है उसका मतलब वो इंपोर्टन है उसका वेकेशन स्लोट है यसी टीए बी के लिए 1st of December to 31st of December not like कि यह पूरा मन्त हमारा वेकेशन स्लोट है उस स्लोट में जो भी आपका इंस्टिटूट आपको वेकेशन दे जाएगा मतलब उसके आपका वेकेशन होने वाला है और जो भी यफिका है वो 22 to 26 of January 2026 में उस शडूल में उनका वेकेशन होने वाला है जो भी आपका इंस्टिटूट आपको वेकेशन दे जाएगा तो उसके आपका वेकेशन स्लोट हो जाए ओकेशन स्लोट हो जाए जो भी होने वाला है 2019 और 2024 पैटर्न का उनका इंस्टिटूट देज से जो फर दो पर दो मोर अक्देमिक संट्टिबस रिलेट वीडियो किले याइ रिक शेर और सब्सक्राइब तो दो मैट्वर एंचेर एंचेर निए यूट चैनल तो थैंक ये